आज के इस वीडियो के अंदर मैं BSNL कंपनी के बारे में बताऊंगा, क्योंकि BSNL कंपनी की तरफ से अपने ब्रॉडबैंड सेगमेंट यानी भारत फाइबर सेगमेंट के अंदर तीन सौ रुपये से कम में मेनली दो प्लान को लॉन्च किया गया है। लेकिन BSNL कंपनी की तरफ से वन ऑफ द बकवास प्लान में ये कह सकता हूँ, और आप गलती से भी ये दो प्लान में से किसी भी प्लान को रिचार्ज मत कीजिए। दोस्तों, अगर आप एक नया BSNL broadband कनेक्शंस लेना चाहते हैं तो ये दो कनेक्शंस आप लोगों के लिए प्रोवाइड किया जा रहा है, सिर्फ नए ग्राहकों के लिए। जो जो लोग ऑलरेडी पुराने ग्राहक है तो उनको चिंता करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि वो सारे लोग ये दो ब्रॉडबैंड प्लान्स को नहीं ले सकते। लेकिन अगर आप एक नया कनेक्शंस लेने के लिए जाते हैं, आपको ज़्यादा जानकारी नहीं है और BSNL कंपनी की तरफ से अगर आपको ये दो प्लान दे दिया जाता है तो डेफिनेटली आपके पैसे बर्बाद हो जाएंगे। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और इसके बारे में पूरा डिटेल्स जान लेते हैं। देखिए, BSNL भारत के अंदर अपने चार तरीके का ब्रॉडबैंड सर्विस प्रोवाइड करते हैं, Bharat fibre, Bharat air fibre, VSAT और ADSL कनेक्शंस। और ADSL कनेक्शंस को आप गलती से भी मत लीजिए, VSAT कनेक्शंस तो आप लोग के लिए अवेलेबल नहीं होंगे। मेनली आपको प्रोवाइड किया जाएगा भारत फाइबर और भारत एयर फाइबर, जहां पर भारत फाइबर का जो कनेक्शन है वो सबसे ज़्यादा रिलायबल कनेक्शंस यहाँ पर माना जाता है। तो अगर आप एक BSNL के ब्रॉडबैंड कनेक्शंस लेने के बारे में सोच रहे हैं तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप मेनली भारत फाइबर कनेक्शंस के साथ ही जाओ। अभी भारत फाइबर कनेक्शंस के अंदर मेनली जो नॉर्मल प्लान यहाँ पर स्टार्ट होते हैं वो होते हैं चार सौ उनचास रुपये से, जहां पर आपको तीस Mbps के स्पीड के साथ तीन हज़ार तीन सौ जीबी का डेटा मिलते हैं। हालांकि उससे कम का भी तीन सौ निन्यानवे रुपये वाला प्लान भी अवेलेबल है, जहां पर तीस Mbps का स्पीड और एक हज़ार जीबी डेटा मिलते हैं। लेकिन वो वाले प्लान को अगर मैं छोड़ देता हूँ, अगर आप एकदम स्टूडेंट है और कोई एंट्री लेवल प्लान को यहाँ पर ढूंढ रहे हैं तो आपके लिए BSNL कंपनी की तरफ से मेनली दो प्लान को यहाँ पर लॉन्च किया गया है। एक है दो सौ उनचास रुपये वाले ब्रॉडबैंड प्लान और एक है दो सौ निन्यानवे रुपये वाले ब्रॉडबैंड प्लान। और ये जो दो प्लान है इसके ऊपर आपको अठारह परसेंट जीएसटी देना होगा। जब बिल आपके पास आएंगे तो इसके ऊपर भी आपको अठारह परसेंट जीएसटी देना होगा। तो ओवरऑल जो बिल का प्राइसिंग वो तीन सौ रुपये से थोड़ा ज़्यादा ही यहाँ पर हो जाएंगे। लेकिन अगर मैं बेनिफिट्स की बात करता हूँ तो मैं सच में चौंक गया हूँ कि BSNL कंपनी की तरफ से दो सौ उनचास रुपये वाले प्लान और दो सौ निन्यानवे रुपये वाले प्लान के अंदर क्या कुछ बेनिफिट्स प्रोवाइड कर रहा है। सबसे पहले अगर मैं दो सौ उनचास रुपये प्लान की बात करता हूँ तो दस Mbps का स्पीड आपको मिल रहा है और सिर्फ दस जीबी डेटा मिल रहा है। मैं काफ़ी ज़्यादा डिसअपॉइंटेड हूँ BSNL के इस पर्टिकुलर डिसीजन से। भाई आज के डेट के अंदर दो सौ उनचास रुपये वाले प्लान के अंदर दस जीबी डेटा से क्या होंगे। उसके बाद अगर मैं दो सौ निन्यानवे रुपये वाले प्लान की बात करता हूँ तो दस Mbps का स्पीड और बीस जीबी डेटा आपको प्रोवाइड किया जा रहा है। तो यहाँ पर भी मैं काफ़ी ज़्यादा शॉक्ड हो चुका हूँ कि भाई दो सौ उनचास और दो सौ निन्यानवे रुपये ये वाले प्राइस पॉइंट के अंदर एक ब्रॉडबैंड कंपनी किस तरीके से दस जीबी और बीस जीबी डेटा दे सकते हैं। हाँ, दस Mbps वाले स्पीड में मान सकता हूँ क्योंकि स्पीड कम ही मिलेंगे। एक बार आप सोच के देखिए, रिलायंस जो कंपनी के अंदर जो ब्रॉडबैंड बैकअप प्लान को लॉन्च किया गया था उसका प्राइसिंग था वन नाइन्टी एट रुपये, जहां पर आपको दस Mbps का ही स्पीड मिलता था। लेकिन वहां पर जो डेटा आपको दिया जा रहा था वो ट्रूली अनलिमिटेड डेटा आपको दिया जा रहा था, प्लस आपको OTT benefits, live TV channels का ऑप्शंस प्रोवाइड किया जा रहा था। लेकिन यहाँ पर BSNL भाई क्या कर रहा है, सिर्फ दस जीबी डेटा। क्या ये कोई सेंस बनाता है? सिर्फ दस जीबी डेटा आपको प्रोवाइड किया जा रहा है और वो भी दस Mbps के स्पीड से।
अगर आप एक नया ब्रॉडबैंड कनेक्शन लेने के लिए जाते हैं तो आपको डेफिनेटली ये कन्विंस करने की कोशिश करेंगे कि भाई ये नया प्लान है, कम प्राइस के अंदर है, आप ले लो। लेकिन गलती से भी आप ये दो प्लान को मत लेना, दो सौ उनचास रुपये और दो सौ निन्यानवे रुपये अगर आपको लेना है तो तीन सौ निन्यानवे रुपये से स्टार्ट कर सकते हैं या चार सौ उनचास के साथ जा सकते हैं, लेकिन गलती से भी दो सौ निन्यानवे और दो सौ उनचास के अंदर मत जाइए। इससे बेहतर आपको अगर कम प्राइस के अंदर कोई प्लान चाहिए तो मेनली रिलायंस जियो का ब्रॉडबैंड बैकअप प्लान ले सकते हैं वन नाइनटी एट रुपये वाले प्लान के साथ दस Mbps के स्पीड के साथ अनलिमिटेड, या आप एयरटेल के साथ जा सकते हैं। एयरटेल के अंदर भी वन नाइनटी नाइन रुपये वाला एक ब्रॉडबैंड प्लान अवेलेबल है, जहां पर आपको मेनली एक दस Mbps का स्पीड और अनलिमिटेड डेटा प्रोवाइड किया जा रहा है। तो एयरटेल और रिलायंस जो आप लोग के लिए बेटर ऑप्शन हो सकते हैं अगर सिर्फ आप दस Mbps वाले कोई ब्रॉडबैंड प्लान चाहते हैं। लेकिन आज के डेट के अंदर मैक्सिमम जगह के अंदर फोर जी सर्विस अवेलेबल है और फोर जी सर्विस के अंदर आपको दस Mbps से ज़्यादा का स्पीड यहाँ पर मिल जाते हैं। फाइव जी भी आ चुका है जहाँ पर आपको अनलिमिटेड फाइव जी भी प्रोवाइड किया जा रहा है। तो अगर कंपटीशन के अंदर टिकना है तो BSNL को भाई ये सारे मेंटेलिटी को यहाँ पर चेंज करना होगा। फाइबर ऑप्टिक्स के अंदर दस Mbps दस जी बी डेटा कोई सेंस क्रिएट नहीं करता, मैं बार बार बता रहा हूँ ये। और आप गलती से भी ये प्लान को रिचार्ज मत कीजिए, मोस्ट बकवास प्लान में कह सकता हूँ BSNL की तरफ से ये जो दो प्लान को लॉन्च किया गया है। तो ये सारा अपडेट्स हमारे पास निकल कर रहा था, एक छोटा सा वीडियो बनाकर आपको बता दिया। अगर वीडियो पसंद आया, कुछ नई जानकारी मिला तो वीडियो को लाइक कीजिए, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, चैनल को SCRIBE करके पास बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी मत भूलिए ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो डेली बेसिस देखने के लिए। Thanks for watching, bye and take care. आपसे फिर से मुलाकात होगी ऐसी कोई नया वीडियो के साथ, तब तक के लिए दोस्तों अपना ख्याल रखिएगा।